नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA online classes में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इंपॉर्टेंट एजेंसीज, ऑर्गेनाइजेशंस और उनके headquarters. जैसे कि आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों, हम ये चीज़ें आज आपसे डिस्कस करेंगे, जैसे कि नासा हो गया, इसरो हो गया और बहुत सारी international and national agencies oblique organisations हैं जिनके headquarters या फिर उनकी स्थापना से संबंधित आपके एग्जाम में जो है वो प्रश्न आते रहते हैं। तो आज हमने दोस्तों टॉप टेन एजेंसीज को कवर किया है। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले है हमारा नासा। ठीक है, आपने नासा का नाम सुना ही होगा दोस्तों। तो नासा जो है दोस्तों, इसकी स्थापना हुई थी 29 जुलाई 1958, यानी कि 29 जुलाई 1958 को इसकी स्थापना हुई थी। नासा का दोस्तों जो लोकेशन यानी कि जो headquarters की लोकेशन है वो है वॉशिंगटन डीसी और कहाँ पर है ये? अमेरिका में। ठीक है, फुल फॉर्म है दोस्तों नासा की national aeronautics and space administration. ठीक है, हिंदी में इसको बोलेंगे राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रबंधन। ठीक है, तो इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन के लिए वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है और वॉशिंगटन डीसी कहाँ पर है? अमेरिका में। ठीक है, फुल फॉर्म भी इसकी बता दी। इन्हीं चीज़ों से संबंधित ऑर्गेनाइजेशन या फिर कोई भी एजेंसी के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, या तो उसकी स्थापना कब हुई, या उसका हेडक्वार्टर कब है, या उसकी फुल फॉर्म क्या है। ठीक है, तो चलिए अब चलते हैं हम अगली एजेंसी की तरफ। सबसे ये काफ़ी दोस्तों इंपॉर्टेंट है सार्क। ठीक है, तो सार्क की जो स्थापना हुई थी दोस्तों वो हुई थी 8 दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी के लिए। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है दोस्तों काठमांडू में, नेपाल में। ठीक है, सार्क की दोस्तों जो फुल फॉर्म है वो है South Asian Association of Regional Corporation. Hindi में इसको हम बोलेंगे दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। ठीक है, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। सार्क का जो है वो हिंदी में नाम है, इंग्लिश में है इसका South Asian Association of Regional Corporation. स्थापना हुई थी इसकी 8 दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी यानी कि 8 दिसंबर 1985 के लिए। हेडक्वार्टर है इसका काठमांडू, नेपाल में। अब आगे चलते हैं दोस्तों, आगे है दोस्तों W H O. W H O की दोस्तों जो फुल फॉर्म होती है वो होती है world health organisation. W H O की स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 के लिए। जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है और जिनेवा कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में। डब्ल्यू एच ओ को दोस्तों हम हिंदी में बोलेंगे विश्व स्वास्थ्य संगठन। ठीक है, विश्व स्वास्थ्य संगठन। स्थापना इसकी मैं आपको बता चुका हूं, 7 अप्रैल 1948 को जिनेवा स्विट्जरलैंड में हुई थी। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जिनेवा में और कंट्री स्विट्जरलैंड। अब चलते हैं दोस्तों आगे, नेक्स्ट हेडक्वार्टर देखते हैं किसका होगा। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा आईसीसी, ठीक है। तो आईसीसी की दोस्तों जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 15 जून 1909 के लिए। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है दोस्तों दुबई, यूनाइटेड अरब अमीरात में, ठीक है। आईसीसी की फुल फॉर्म होती है दोस्तों इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल और इसकी हिंदी में फुल फॉर्म है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद, ठीक है। हेडक्वार्टर कहाँ पर है इसका? दुबई में है। दुबई कहाँ पर है? यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात में है। स्थापना हुई थी इसकी 15 जून 1909 के लिए। चलिए, इससे ज़्यादा आपको, आपसे आपके एग्जाम में कोई भी नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा फीफा। तो फीफा की दोस्तों जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 21 मई 1904 के लिए। इसका जो हेडक्वार्टर है वो ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। चलिए फीफा की दोस्तों अभी बात करते हैं फुल फॉर्म की। तो फीफा की जो फुल फॉर्म है दोस्तों वो है international federal of sorry international federation of association football, ठीक है। एसोसिएशन एसोसिएशन फुटबॉल का अंतर्राष्ट्रीय महासंघ, ठीक है, जो है ये फीफा की फुल फॉर्म है। अब चलते हैं दोस्तों आगे। आगे है हमारा यूएनएससी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे आपसे क्वेश्चन पूछे जाते रहते हैं। तो यूएनएससी की दोस्तों जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 24 अक्टूबर 1945 के लिए। हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क यूएसए में है। यूएनएससी की दोस्तों फुल फॉर्म होती है United National United Nations Security Council, राष्ट्रीय सॉरी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, हिंदी में इसकी फुल फॉर्म होगी और इंग्लिश में है यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल। अब चलते हैं दोस्तों आगे। आगे आती है दोस्तों इसरो। इसरो इसरो की जो फुल फॉर्म है दोस्तों वो है Indian space research organisation. ISRO की फुल फॉर्म है दोस्तों इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर यानी कि 15 अगस्त 1969 के लिए। हेडक्वार्टर इसका बेंगलोर इंडिया में है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि अगर आप इसी तरह की इंटरेस्टेड वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक जरूर करें। नेक्स्ट है दोस्तों यूनेस्को, ठीक है। तो यूनेस्को की जो दोस्तों स्थापना हुई थी वो हुई थी 16 नवंबर 1945 के लिए। लोकेशन यानी कि हेडक्वार्टर कहाँ पर है यूनेस्को का? पेरिस फ्रांस में है। यूनेस्को की फुल फॉर्म है दोस्तों United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, राष्ट्रीय सॉरी संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन, इसकी जो है वो फुल फॉर्म है। इसकी स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1945 को। हेडक्वार्टर है इसका पेरिस में और पेरिस कहाँ पर है? फ्रांस में।
अब आगे चलते हैं दोस्तों, आगे है हमारा एशियान, ठीक है। आसियान की जो स्थापना हुई थी वो 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ के लिए हुई थी। हेडक्वार्टर है दोस्तों इसका जकार्ता में। जकार्ता कहाँ पर है? इंडोनेशिया में। तो आसियान का जो हेडक्वार्टर इंडोनेशिया जकार्ता में है और स्थापना हुई थी इसकी 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ के लिए। फुल फॉर्म है इसकी दोस्तों the association of South East Asian Nations, the association of South East Asian Nations, ठीक है। आसियान के बाद में दोस्तों हम आगे चलते हैं। आगे है हमारा आईएमएफ। तो आईएमएफ की दोस्तों जो स्थापना हुई थी वो 1944 में हुई थी। वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है और वॉशिंगटन डीसी कहाँ पर है? यूएसए, यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। इसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ठीक है। चलिए, तो ये थे दोस्तों आपके कुछ headquarters, टॉप टेन हेडक्वार्टर जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते रहते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। और एक चीज़ आपको जाते जाते और बता दें कि अगर आप दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram Group, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहां से जाके आप बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए कल फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।